Hello friends, my name is Arshpreet. हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था about electric lines of force. आज हम पढ़ने जा रहे हैं अबाउट इलेक्ट्रिक डायपोल। चलिए शुरू करते हैं। इलेक्ट्रिक डायपोल क्या होता है? Electric dipole consists of two point charges of equal magnitude. अगर ये भी Q है तो ये भी Q रहेगा, बट ऑपोजिट साइंस, जिनके बीच में कुछ डिस्टेंस रहता है two of A. Two A अब डिस्टेंस कहाँ से ले रही हूँ मैं? सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस भी A और यहाँ का डिस्टेंस भी A। तो टोटल डिस्टेंस कितना रहता है between these two charges? Two A. ध्यान से सुनिए, डायपोल क्या होता है? Electric dipole consists of a two point charges of equal magnitude but opposite signs separated by a distance of two A. ठीक है फ्रेंड्स, अब जो ये पॉइंट है देख रहे हैं आप ओ, इसको मैं बोलती हूँ centre of dipole, centre of dipole. And इस एक्सिस को, जिस एक्सिस पर दोनों चार्जेस पड़े हैं, इसको मैं बोलती हूँ axis of dipole, axis of dipole. ठीक है, अब देखिए आगे, ये चार्ज है Q और ये चार्ज है माइनस of Q, तो टोटल चार्ज क्या रहता है मेरा डायपोल पे? Total charge is Q plus minus Q, that is zero. Means total charge on electric dipole is zero. अब देखिए फ्रेंड्स, मैं बोल रही हूँ कि टोटल चार्ज इलेक्ट्रिक डायपोल पे ज़ीरो रहता है। इसका मतलब ये नहीं है कि टोटल electric field भी due to these two charges zero रहेगी। तो electric field मैं बोल रही हूँ इन दोनों चार्जेस की वजह से ज़ीरो नहीं रहेगी। क्यों नहीं रहेगी? Because इन दोनों के बीच में कुछ फाइनाइट डिस्टेंस है। बट अगर suppose two A is very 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 less than R, R यहाँ पे क्या है कि अगर मैं किसी दूर डिस्टेंस पे electric field फाइंड करना चाहूँगी ड्यू टू दिस डायपोल, तो वो ज़ीरो होगी, क्योंकि नेट इफेक्ट दोनों चार्जेस की वजह से कैंसिल हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे देखते हैं, नेक्स्ट हम समझेंगे हम electric dipole moment. Electric dipole moment को हम डिनोट करते हैं P से, and it is equal to Q. Q यहाँ पे क्या रहता है? मैग्नीट्यूड किसी भी चार्ज का। अब मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको कि डायपोल में दो इक्वल मैग्नीट्यूड के चार्जेस होते हैं, बट इनके साइन क्या है? ऑपोजिट। मीन्स अगर मैंने इसको वन कूलम लिया है तो ये माइनस वन कूलम होगा। तो मैं मैग्नीट्यूड किसी का भी ले सकती हूँ, तो यहाँ पे Q की वैल्यू वन हो जाएगी। ठीक है, इनटू डिस्टेंस इन दोनों के बीच में क्या है? Two of A.
ये होता है मेरा इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट। ये एक वेक्टर क्वांटिटी रहती है लाइक दिस। इसकी डायरेक्शन होती है from minus Q to plus Q. ये डायरेक्शन फिक्स रहती है हमेशा। हम डायपोल मोमेंट की जब डायरेक्शन की बात करेंगे इन सब्जेक्ट Physics, ध्यान दीजिए, इन Physics में जब भी हम डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन की बात करेंगे तो वो हमेशा नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ रहेगी। ठीक है, अब कुछ टर्म समझने जा रहे हैं हम। सपोज़ ये एक्सिस को मैं एक्सटेंड कर रही हूँ और इस पे मैं कोई भी पॉइंट कंसिडर करती हूँ P। ये एक्सिस कौन सी थी फ्रेंड्स? Axis of dipole. अगर इस एक्सिस पे मैं कोई भी पॉइंट कंसिडर कर रही हूँ P, तो उस पॉइंट की पोजीशन का नाम क्या होगा? एक्सियल पोजीशन। क्या होगा? Axial position. ये जो टर्म्स मैं आपको बता रही हूँ इसको मेमोराइज कीजिए, बिकॉज आगे डेरिवेशन में ये टर्म्स यूज़ करूँगी मैं बार बार। तो एक्सियल पोजीशन क्या होती है? जब भी फील्ड मुझे निकालनी है किसी पॉइंट P पर और वो पॉइंट कहाँ पे लाई कर रहा है, एक्सिस of डायपोल। ये लाइन क्या रहती है? एक्सिस of डायपोल, जो कि दोनों चार्जेस को कनेक्ट करती है। अब अगर मैं ये ओ सेंटर पॉइंट से यहाँ पे एक लाइन बना रही हूँ, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना रही हूँ, और इस पॉइंट पर मुझे किसी P पॉइंट पर मुझे फील्ड निकालनी है, तो इस पॉइंट का नाम क्या रहता है? इक्वेटोरियल पोजीशन। क्या रहता है? Equatorial position. सो अभी तक हमने क्या पढ़ा डायपोल के बारे में कि डायपोल में दो चार्जेस होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, दोनों का इक्वल मैग्नीट्यूड रहता है और इनके बीच में डिस्टेंस कितना रहता है? टू ए। और जब भी हमें कोई डिस्टेंस मेजर करना है as if in this line और एट दिस लाइन, वो हमेशा हम कहाँ से मेजर करते हैं? सेंटर से। सेंटर क्या है? ओ। मतलब अगर मुझे P पे जाना है तो मैं डिस्टेंस यहाँ से मेजर करना स्टार्ट करूँगी, और अगर मुझे इस P पर जाना है तो मैं डिस्टेंस यहाँ से मेजर करना स्टार्ट करूँगी। ठीक है, हमने पढ़ा about electric dipole moment. Electric dipole moment क्या था? एक वेक्टर क्वांटिटी थी। देखिए फ्रेंड्स, इसके यूनिट्स निकालते हैं। अब इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट के यूनिट्स क्या होंगे? चार्ज के यूनिट्स आप सबको पता है, मैं आपको फर्स्ट वीडियो से बताती आ रही हूँ, जहाँ पे मैंने आपको कूलम्स लॉ पढ़ाया था, वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि चार्ज के यूनिट्स क्या होंगे, कूलम। चार्ज के यूनिट्स क्या होते हैं? Coulomb. And what about two A? Two A is the distance, और डिस्टेंस हम किस में लेते हैं? मीटर्स में। तो कूलम मीटर, ये क्या रहेंगे? SI units of dipole moment.
ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये सिंबल आपको बता रहा है ना कि ये वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसका मैग्नीट्यूड तो सिंपल q into two A और इसकी डायरेक्शन क्या होगी, always from negative to positive charge. जौन सी मर्जी प्रॉब्लम आ जाए आपको न्यूमेरिकल की, हमेशा हम जो डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन लेते हैं वो हमेशा कैसे लेते हैं, नेगेटिव टू पॉजिटिव। इसी के साथ हमारा इलेक्ट्रिक डायपोल की इंट्रोडक्शन खत्म होती है। अब हम पढ़ेंगे about electric field due to a dipole. चलिए पहले डायपोल बना लेते हैं। डायपोल मैंने आपको बताया था दो पॉइंट चार्जेस से बना होता है जिनका इक्वल मैग्नीट्यूड होता है और इनके बीच में डिस्टेंस कितना होता है, टू ए। ये लाइन होती है एक्सिस of डायपोल, ये सेंटर पॉइंट होता है जिसको मैं बोलती हूँ centre of the dipole. Positive charge से सेंटर तक का डिस्टेंस भी ए होता है और सेंटर से नेगेटिव चार्ज का डिस्टेंस भी क्या होता है, ए। ठीक है, अब सबसे पहले मैं फाइंड करने जा रही हूँ electric field due to a dipole at axial position. अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि एक्सियल पोजीशन कहाँ होती है, on the axis of dipole. Axial position पे हम फाइंड करने जा रहे हैं, मीन्स हम यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं कोई पॉइंट P। ठीक है, ये एक्सियल पोजीशन पे हुआ बिकॉज ये क्या है, सारी एक्सिस of डायपोल, ये क्या है, एक्सिस of डायपोल। ठीक है, इस P का डिस्टेंस सेंटर से क्या रहेगा, R। मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था जब भी मुझे डिस्टेंस मेजर करना है मैं हमेशा कहाँ से मेजर करूँगी, सेंटर of द डायपोल से। तो ये डिस्टेंस रहेगा R। अगर मुझे फाइंड करना है ये डिस्टेंस, ये टोटल R है, ये A है, तो R माइनस ए, ये डिस्टेंस आ गया मेरे पास, ये डिस्टेंस क्या आ गया, R माइनस ए। और मुझे अगर ये डिस्टेंस फाइंड करना है यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस, तो आप देख सकते हैं ये डिस्टेंस r था प्लस ये डिस्टेंस a था, तो ये टोटल डिस्टेंस कितना बन गया, r प्लस ए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको पिछली से पिछली वीडियो में पढ़ाया था अबाउट Electric Fields Intensity. उसमें मैंने आपको बताया था कि जब भी मुझे किसी भी पॉइंट पर Electric Fields Intensity की वैल्यू निकालनी है, वहाँ पे मैं एक टेस्ट चार्ज को प्लेस करूँगी, उसके ऊपर मैं निकालती थी फोर्स और उसको डिवाइड कर देती थी by the test charge magnitude. अब जैसे मुझे इस पॉइंट पर Electric Fields Intensity की वैल्यू निकालनी है due to this positive charge and due to this negative charge, सबसे पहले हम निकालेंगे due to this positive charge. ठीक है, अब यहाँ पे अगर मैं कोई टेस्ट चार्ज प्लेस कर रही हूँ Q naught, Q naught is also a positive charge. Test charge को मैंने क्या कंसिडर किया है, पॉजिटिव।
ठीक है, अब यहाँ पर भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो अगर ये लाइक चार्जेस हैं तो ये दूर जाना चाहेंगे, मीन्स ये रिपेल करेंगे। सो डायरेक्शन मिलेगी मुझे ई क्यू पॉजिटिव की इस साइड। ठीक है, अब बात कर रहे हैं ये नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पर टेस्ट चार्ज था पॉजिटिव। ठीक है, तो अब ये क्या हो गए, ऑपोजिट्स, ऑपोजिट्स ऑलवेज अट्रैक्ट, तो ये इस साइड को जाना चाहेगा, ये हो गया ई क्यू नेगेटिव। अब आप ध्यान से देखिए, मैंने जो ई क्यू पॉजिटिव वाला वेक्टर है वो थोड़ा लेंथ में बड़ा बनाया है, बट ई क्यू नेगेटिव वाला जो वेक्टर है वो छोटा बनाया है। ऐसा क्यों? क्यों आपको पता होना चाहिए, अगर आपने लास्ट वाली videos को देखा है उसमें मैंने आपको पढ़ाया था E is inversely proportional to R square. Means अगर डिस्टेंस, अब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस देखें हम, अगर इतना डिस्टेंस देखें तो ये कम है as comparative to this distance. So अगर डिस्टेंस कम है तो फील्ड ज़्यादा, और फील्ड ज़्यादा को मैंने किससे डिनोट किया है, लेंथ ऑफ द वेक्टर से। आई होप आप सबको समझ आ गया होगा कि मैंने ई क्यू पॉजिटिव के वेक्टर को बड़ा क्यू बनाया है as comparative to E Q negative. अब हम बारी बारी फाइंड करेंगे ई क्यू पॉजिटिव की वैल्यू, ई क्यू नेगेटिव की वैल्यू, देन हम नेट फील्ड फाइंड कर लेंगे पॉइंट पी पर। चलिए लिखते हैं E Q positive, this is a vector quantity, इसका फॉर्मूला रहता है E is equals to K Q by R square. ये फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है लास्ट वीडियो में, जिसमें मैंने आपको बताया था Electric Fields Intensity के बारे में। K की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught, Q को हम ऐसे लिखेंगे Q, और R, R की वैल्यू देखिए, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस मैंने क्या बताया था आपको, R माइनस ए, तो ये हो जाएगा one upon R minus A whole का स्क्वायर। अब इसकी डायरेक्शन क्या होगी फ्रेंड्स, डायरेक्शन इस साइड है, और मैं अभी आपको थोड़ी देर पहले बताकर हटी हूँ, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन हमेशा कहाँ से कहाँ तक रहती है, फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव, यानी कि डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन भी इस साइड होगी। तो ये भी इस साइड को जा रहा है, डायपोल मोमेंट भी इस साइड को जा रहा है, तो मैं इसकी डायरेक्शन सेम लिख सकती हूँ, लाइक कि इसकी डायरेक्शन क्या होगी, पी ऑफ वेक्टर या P of cap, sorry. Direction हम किससे बताते हैं हमेशा, यूनिट वेक्टर से। अब लिखते हैं E Q negative. E Q negative को कैसे लिखेंगे, Q four pi epsilon naught. Similarly जैसे हमने यहाँ पे लिखा है, के की वैल्यू डालिए one upon four pi epsilon naught, Q Q ही रहेगा, अब आर स्क्वायर। अब देखिए ई क्यू नेगेटिव मीन्स इसके और इसके बीच का डिस्टेंस, और ये क्या है, आर प्लस ए।
तो मैं इसको लिखूंगी one upon R plus A का स्क्वायर। तो आप ध्यान से देखिए, डायपोल मोमेंट जा रहा है इस डायरेक्शन में और ई क्यू नेगेटिव जा रहा है इस डायरेक्शन में, मींस ऑपोजिट डायरेक्शन। और जब भी मुझे ऑपोजिट डायरेक्शन को सिंबलाइज करना है तो मैं एक नेगेटिव साइन लगा दूंगी, means negative of P cap. तो हमारे पास आ गया ई क्यू पॉजिटिव की value and E Q negative की वैल्यू। अब मुझे नेट फील्ड निकालनी है एट पॉइंट पी, तो वो मैं कैसे निकालूंगी, E of net is equals to, अब इन दोनों में से कॉमन क्या है, ध्यान से देखिए, दोनों में से कॉमन है Q upon four pi epsilon naught P का cap, Q upon four pi epsilon naught P का कैप। तो इसको आप लिख सकते हैं Q upon four pi epsilon naught P का कैप। ये तो रही कॉमन की बात। अब ध्यान से देखिए, ये पॉजिटिव था, इसके आगे पॉजिटिव है और इसके आगे नेगेटिव है, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, one upon R minus A का square minus of one upon R plus A whole का स्क्वायर। टिल now आपको समझ आ गया ई नेट की वैल्यू मैंने कैसे निकाली है। अब ध्यान से देखिए, इसको सॉल्व करते हैं आगे। सिंपली एलसीएम लीजिए, Q upon four pi epsilon naught. अब यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री का हमारा फॉर्मूला लगेगा, A minus B A plus B is equals to A square minus B का स्क्वायर। उसको हम यूज़ करके नीचे क्या लिख देंगे, R square minus A square whole का स्क्वायर। सिंपल एलसीएम था, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर यहाँ पर आएगा मेरे पास आर प्लस ए का whole square minus R minus A का होल स्क्वायर। तो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, E of net is equals to Q upon four pi epsilon naught, denominator में तो कोई फ़र्क नहीं आएगा, R square minus A square. इसको खोल लीजिए, ए प्लस बी का whole square, A plus B का whole square is equals to A square plus B square plus two A B. Simple mathematics है, इसको खोल लीजिए, यहाँ आ जाएगा R square plus A square plus two R into A. अब ध्यान से देखिए, ये नेगेटिव साइन है, इसको भूलिएगा मत। ये आ जाएगा minus of R square minus of A square, और यहाँ पे ऑलरेडी माइनस था तो minus of two A B minus minus plus, plus of two R A. Confuse मत होइएगा, ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है A square plus B square minus of two A B, वो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है, ठीक है। देखिए अब ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव कट हो जाएंगे, ऊपर क्या रह जाएगा मेरे पास, फोर आर ए।
Q upon four pi epsilon naught four R A R square minus A square whole का स्क्वायर। अब देखिए हम भूल गए हैं कि पी कैप साथ में लिखना, यहाँ पे भी पी कैप आएगा, यहाँ पे भी पी कैप एंड यहाँ पे भी पी कैप। ये है मेरी ई नेट की वैल्यू अगर मुझे फाइंड करनी हो किसी एक्सियल पोजीशन पर, ठीक है। अब इसमें हम कंडीशन लगाने वाले हैं कि अगर r is very very greater than a, means r मैंने क्या लिया था फ्रेंड्स, ये डिस्टेंस था सेंटर से लेके इस पॉइंट तक का डिस्टेंस, बट अगर ये r बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाए, मीन्स ये पॉइंट बहुत ज़्यादा दूर चले जाए, तो मेरा r अगर बहुत ज़्यादा ग्रेटर देन a है तो r square is obviously very very greater than a, तो मैं a square को इग्नोर कर सकती हूँ। तो इसको मैं लिखूँगी Q upon four pi epsilon naught four R A और नीचे आ जाएगा आर का पावर, आर की पावर फोर। चलिए अब इसको लिखेंगे हम E of net is equals to, अब आप देख सकते हैं ये फोर से एक पावर कट गई, तो Q upon four pi epsilon naught into four of A by R cube P of cap. देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में आपको पढ़ाया था डायपोल मोमेंट के बारे में, और डायपोल मोमेंट मैंने कैसे लिखा था, P is equals to Q into two A, अगर मैं डायपोल मोमेंट का मैग्नीट्यूड कंसिडर करूं तो क्या आप ये डायपोल मोमेंट की डेफिनेशन यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं? अगर मैं इस फोर को स्प्लिट कर दूं टू इंटू टू में, that is two Q into two into A upon four pi epsilon naught R cube P of cap, तो टू क्यू इंटू ए, यही सेम डेफिनेशन बन गई, तो मैं इसको लिख सकती हूँ P two upon four pi epsilon naught R का क्यू पी of कैप। इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी ई नेट की, अगर मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करूँ two one upon four pi epsilon naught को हम क्या सब्सटीट्यूट कर सकते हैं के, तो ये one upon four pi epsilon naught क्या बन गया के इंटू पी, पी का भी मैग्नीट्यूड बाय आर क्यूब. ये तो है अगर मुझे मैग्नीट्यूड की बात करनी है, बट अगर मुझे यही फॉर्मूला वेक्टर के फॉर्म में लिखना है, means E axial is equals to two K P vector by R cube.
ये मेरे पास आ गई electric field at any point P which is present at the axial position, which is present at the axial position. ये formula C T M, C T M मतलब क्रैम टू मेमोरी, इसे आप रट्टा मार लीजिए। जब भी आपसे कोई पूछे कि एक्सियल पॉइंट पे electric field की वैल्यू क्या होगी तो वो होगी two K P by R cube. R क्या रहेगा? डिस्टेंस रहेगा सेंटर से उस पॉइंट का। इसी के साथ हमारे पास डेरिवेशन खत्म होती है electric field due to a dipole at axial position. अब हम फाइंड करेंगे electric field due to a dipole at equatorial position. Equatorial position, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं एट इक्वेटोरियल प्लेन। चलिए डायग्राम ड्रॉ करते हैं। पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट चार्जेस थे, ये थी मेरी एक्सिस of डायपोल, ये था मेरा centre of the dipole O, और टोटल डिस्टेंस क्या था ये टू of ए। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी ए था और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस भी ए था। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में एक्सप्लेन किया था इक्वेटोरियल पोजीशन के बारे में, क्या थी वो? यहाँ से अगर मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर रही हूँ, मीन्स ये 90 डिग्री का एंगल है, तो किसी इस पॉइंट पर अगर मुझे नेट फील्ड निकालनी है at point P means equatorial position पर, तो वो कैसे निकालूंगी मैं, चलिए देखते हैं। अगर मैं इसको ज्वाइन कर लूँ लाइक this, इसका डिस्टेंस मैंने आपको बताया था कभी भी किसी पोजीशन का डिस्टेंस मुझे देखना है तो मैं हमेशा कहाँ से देखूंगी, सेंटर of द डायपोल से। मीन्स ये डिस्टेंस क्या हो गया, आर। ठीक है, अब लगा दीजिए इसमें वही पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम हमें क्या कहती है, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equals to hypotenuse का स्क्वायर। ठीक है, अब इस ट्राइंगल में बेस है ये, परपेंडिकुलर रहेगा ये और हाइपोटेन्यूज रहेगा ये। बेस की वैल्यू कितनी है, ए, ए का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी है, आर, यानी कि आर का स्क्वायर इज एच का स्क्वायर। सो यहाँ से हमें ये डिस्टेंस पता चल जाएगा, hypotenuse is R square plus of A का स्क्वायर। देखिए फ्रेंड्स, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस दोनों सेम रहेंगे क्योंकि ये भी ए है और ये भी आर है। यहाँ पे भी अगर आप इस ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे उससे भी हमारे पास हाइपोटेन्यूज की वैल्यू कितनी निकलेगी, under root of R square plus A square. Means ये भी R square plus A square हो गया और ये भी R square plus A square हो गया। अब हमें फाइंड करनी है पॉइंट P पर Electric Field Intensity, एक बार ड्यू टू पॉजिटिव चार्ज, उसके बाद ड्यू टू नेगेटिव चार्ज, फिर हम निकालेंगे नेट फील्ड। देखिए अब मैंने आपको बताया था कि जिस भी पॉइंट पर मुझे Electric Field Intensity की वैल्यू निकालनी है मैं वहाँ पे क्या रखूँगी, बताया था मैंने आपको टेस्ट चार्ज। क्या रखूँगी, टेस्ट चार्ज। टेस्ट चार्ज क्या है, पॉजिटिव है। अब ये भी पॉजिटिव है और वो भी पॉजिटिव है, तो वो टेस्ट चार्ज इस चार्ज से दूर जाना चाहेगा, रिपेल करेगा, तो इसकी डायरेक्शन क्या रहेगी, कुछ इस तरह। ये डायरेक्शन रहेगी मेरी ई क्यू पॉजिटिव की, और ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो ये दोनों क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि ये ऑपोजिट्स हैं एंड ऑपोजिट्स ऑलवेज अट्रैक्ट। तो ये टेस्ट चार्ज जाएगा इस डायरेक्शन में, इसको मैं क्या लिखूंगी, ये डायरेक्शन है ई क्यू नेगेटिव की, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये साइड और ये साइड दोनों क्या हैं, बराबर हैं। ये क्या बन गई मेरी आइसोसेलेस ट्रायंगल, और आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, जब साइड्स दोनों बराबर हैं तो ऑपोजिट एंगल्स भी बराबर होते हैं। तो मैंने अगर इस एंगल को लिया है थीटा, तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा। और आपने एक और रूल पढ़ा होगा, जब भी इस फॉर्म में हमारे पास कोई फिगर आती है, मीन्स अगर ये एंगल थीटा है तो ये जेड बन रहा है, तो ये एंगल भी थीटा होगा। अब देखिए इसमें जेड ढूंढते हैं, दिस दिस, तो अगर ये एंगल थीटा रहेगा तो ये एंगल भी क्या रहेगा, थीटा। सिमिलरली ये एंगल भी रहेगा थीटा। अब जब भी कोई वेक्टर इस फॉर्म में है, मीन्स ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है, और मेरा ई आ रहा है इस पे, तो मैं इसके दो कंपोनेंट्स लिख सकती हूँ। उन कंपोनेंट्स का क्या नाम होता है, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स। मतलब अगर ये है थीटा तो ये हो गया E of cos theta and ये हो गया ई of साइन थीटा, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, ये वाले वेक्टर को अगर मैं दो कंपोनेंट्स में डिवाइड करूँ तो एक कंपोनेंट तो इस लाइन के अलोंग होगा और एक कंपोनेंट इस लाइन के अलोंग होगा। सिमिलरली अगर मैं इस वेक्टर को दो कंपोनेंट्स में डिवाइड करूं तो एक कंपोनेंट तो इसका भी इसी के अलोंग आ जाएगा और इसका दूसरा कंपोनेंट कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर।
ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं फाइंड करने जा रही हूँ magnitude of E Q positive को और magnitude of E Q negative को। ठीक है, ई क्यू पॉजिटिव का मैग्नीट्यूड फाइंड कर रही हूँ। सेम वही फॉर्मूला लगेगा Electric Fields Intensity का, which was K Q by R square. तो इसमें के क्या है, one upon four pi epsilon naught, Q Q ही है, ठीक है, और आर क्या रहेगा, अब आर देख सकते हैं यहाँ पे एक चार्ज पड़ा है और यहाँ पर एक चार्ज पड़ा है, तो इनमें डिस्टेंस कितना रहेगा, under root of R square plus A का स्क्वायर। अब यहाँ पे फॉर्मूला में क्या होता है, K Q by R square, और आर की वैल्यू है मेरे पास R square plus of A square whole का स्क्वायर। तो ये स्क्वायर और अंडर रूट कट जाएंगे, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी Q upon four pi epsilon naught one upon R square plus of A का स्क्वायर। ये था मेरा मैग्नीट्यूड ई क्यू पॉजिटिव का। सिमिलरली आप लोग लिख सकते हैं ई क्यू नेगेटिव का मैग्नीट्यूड कितना होगा, ई क्यू नेगेटिव का मैग्नीट्यूड होगा one upon four pi epsilon naught. Magnitude की बात कर रही हूँ मैं, तो इसमें मैं नेगेटिव साइन को कंसिडर नहीं करूँगी। ये मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था जिस वीडियो में मैंने आपको कूलम्स लॉ के बारे में पढ़ाया था कि जब भी मैं मैग्नीट्यूड की बात करती हूँ उसमें मैं कभी भी साइन नहीं लेती हूँ चार्ज का। तो इसका यहाँ भी क्या आ जाएगा, क्यू ही आ जाएगा, और इसका डिस्टेंस भी क्या रहेगा, इस चार्ज का और इस चार्ज का डिस्टेंस क्या है, same, that was R square plus of A का स्क्वायर। अब देखिए समझते हैं, ये मैग्नीट्यूड और ये मैग्नीट्यूड दोनों सेम आ गए, ठीक है। अब मैंने इस वेक्टर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, एक इस, इस डायरेक्शन में और एक इस डायरेक्शन में, और इस मैग्नीट्यूड को, इस मैग्नीट्यूड को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, एक इस डायरेक्शन में और एक इस डायरेक्शन में। देखिए फ्रेंड्स, अगर मैग्नीट्यूड सेम है और डायरेक्शन ऑपोजिट है तो they will cancel out, means ये और ये तो कट जाएंगे, इनकी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं आएगी नेट फील्ड में। बट ये दोनों कंपोनेंट्स जो इस डायरेक्शन में जा रहे थे ये दोनों क्या हो जाएंगे, एड अप हो जाएंगे। मीन्स मेरे पास जो नेट Electric field की डायरेक्शन थी वो टुवर्ड्स राइट रहेगी। और सबसे पहले मैंने आपको बताया था डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन वो हमेशा कैसे रहती है, from negative charge to positive charge. तो डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या रहेगी, इस साइड। तो डायपोल मोमेंट और नेट Electric field की डायरेक्शन यहाँ पर क्या आ गई, ऑपोजिट आ गई। अभी जो हमने पीछे किया था एक्सियल के बारे में, उसमें क्या था, जो नेट फील्ड और डायपोल की डायरेक्शन थी वो सेम थी, बट इसमें क्या आ गई, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन और Electric field जो नेट Electric field है ये डायरेक्शंस क्या आ गई, ऑपोजिट आ गई। तो वो हमें अगर नेट Electric field को लिखना हो तो वो हम कैसे लिखेंगे, E of net is equals to vector form में minus of E Q positive रुकिए प्लस ई क्यू नेगेटिव। इस साइड को जो दोनों कंपोनेंट्स जाएंगे ना फ्रेंड्स, वो कॉस थीटा वाले कंपोनेंट्स होंगे, ये वाले, क्योंकि ये थीटा के साथ बना रहे हैं, थीटा के साथ इनकी डायरेक्शन है, ये थीटा है, तो ये दोनों कंपोनेंट्स क्या होंगे, कॉस वाले। मींस कॉस थीटा मेरा आ जाएगा इनमें कॉमन। और डायरेक्शन क्या लिखूंगी मैं, पी of कैप। ये नेगेटिव साइन को देख रहे हैं आप, नेगेटिव साइन ये मैंने क्यों डाला है, क्योंकि पी और ई क्या है, ऑपोजिट डायरेक्शन में है, दैट इज वाई मैंने यहाँ पे डाला है नेगेटिव साइन। अब ई क्यू पॉजिटिव और ई क्यू नेगेटिव की आपको वैल्यूज़ पता है, दोनों सेम है, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, minus of two E Q positive cos of theta P of cap. अब देखिए cos of theta, cos of theta, sine of theta, tan of theta बहुत इजीली हम ट्राइंगल से फाइंड कर सकते हैं। बट अगर आपको किसी भी टर्म में प्रॉब्लम है कि हम कॉस of थीटा कैसे निकालेंगे, साइन of थीटा कैसे निकालेंगे, तो आप देख सकते हैं रुचिका मैम की वीडियो जो कि क्लास टेंथ की ट्रिग्नोमेट्री की उन्होंने अपलोड करी है, उसमें आपको अच्छे से टर्म्स बताए गए हैं कि आप कॉस of थीटा कैसे फाइंड कर सकते हैं using a triangle, sine of theta कैसे फाइंड कर सकते हैं, ये सारी टर्म्स। अभी हम डायरेक्ट यूज़ करेंगे। कॉस of थीटा को मैं कैसे लिख सकती हूँ, cos of theta is base upon hypotenuse. तो बेस क्या था मेरा यहाँ पर, ए था, बेस क्या था, ए था, और हाइपोटेन्यूज क्या था, under root of R square plus of A का स्क्वायर। इसकी वैल्यू यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दीजिए कॉस of थीटा में, minus of two E Q positive और ई क्यू नेगेटिव की सेम थी वैल्यू, तो इसको मैं लिखूंगी two of Q upon four pi epsilon naught one upon R square plus of A square. Cos of theta की ये वाली वैल्यू आप सब्सटीट्यूट कीजिए, A upon under root of R square plus of A square P का कैप। सिंपल मैथमेटिक्स है, इसकी वैल्यू आ जाएगी two K upon four pi epsilon naught R square plus of A square. देखिए इसकी पावर है वन और ये है हाफ, तो one plus half three by two, और ये A into P of cap. ठीक है, अब one upon four pi epsilon naught को हम सब्सटीट्यूट कर सकते हैं के, ये ऊपर ऐसे ही रहेगा two Q A upon R square plus of A square three by two P of cap.
अब इस लास्ट एक्सप्रेशन में हम यूज़ करने वाले हैं वही डेफिनेशन डायपोल मोमेंट की। डायपोल मोमेंट की डेफिनेशन क्या थी? P is equals to Q into two A P का कैप। ये डेफिनेशन थी मेरे पास डायपोल मोमेंट की। अब आप देख सकते हैं टू भी प्रेजेंट है हमारे पास, ए भी प्रेजेंट है हमारे पास, क्यू भी प्रेजेंट है और पी कैप भी प्रेजेंट है। तो मैं इसको सब्सटीट्यूट कर सकती हूँ कैपिटल पी से, which is equals to minus of K capital P upon R square plus of A square three by two. ठीक है, ये थी मेरे पास ई नेट की वैल्यू। पी भी क्या रहता है, डायपोल मोमेंट क्या रहता है, वेक्टर क्वांटिटी, तो इसके ऊपर भी वेक्टर का साइन आएगा। तो ई नेट की वैल्यू हो जाएगी minus of K P vector upon R square plus of A square three by two. अब अगर इस एक्सप्रेशन पर मैं कंडीशन लगा देती हूँ जो मैंने पीछे केस में लगाई थी, that was R is very very greater than A, means ये जो डिस्टेंस है, ये जो पॉइंट है, ये बहुत ही लार्ज डिस्टेंस पे पड़ा है from the centre of the dipole. तो ये equation कैसे रिफॉर्म हो जाएगी, चलिए देखते हैं। तो इस केस में R square is also very very greater than A square, तो मैं इसको निगलेक्ट कर दूंगी, minus of K P vector R square three by two, two से टू काट दीजिए, ये एक्सप्रेशन आ जाएगा E of net is equals to minus of K P by R का क्यूब। ये रहती है मेरी electric field at any equatorial position, at any equatorial position. अब ध्यान से देखिए, इस फॉर्मूला में एक नेगेटिव का साइन आ रहा है। अब तक तो आप सबको समझ आ गया होगा नेगेटिव का साइन क्यों आ रहा है, because जो P की डायरेक्शन है, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन है, वो ऑपोजिट है electric field की डायरेक्शन के साथ। तो इसको C T M means cram to memory, इसको आप रट्टा मार लीजिए, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो टॉपिक मैंने आज आपको कराया है डायपोल मोमेंट्स का, फील्ड निकालनी बताई है एक्सियल पोजीशन पे, इक्वेटोरियल पोजीशन पे, ये बहुत ही important टॉपिक है सीबीएसई का। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो आज के पूरे लेक्चर को हमारा समराइज़ कर देंगे।
हमने पढ़ा था about electric field at axial position,
सेकंड पढ़ा था at equatorial position, right. Axial position पे फील्ड क्या थी? E net was two K P by R cube. अभी मैं जितने भी फॉर्मूलाज लिखूंगी वो आपको रट्टा मार लेने हैं, क्रैम कर लेने हैं। इक्वेटोरियल पे था E net is equals to minus of K P by R cube. इसमें electric field and dipole moment both were in same direction and इसमें electric field and dipole were in opposite direction. Opposite direction हमें कहाँ से पता चला था? इस नेगेटिव साइन की वजह से। अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं इन फॉर्मूलाज के बारे में। देख सकते हैं आप सारे कि ये आर क्यूब पे डिपेंडेंस है। अभी तक हमने जितना कुछ भी पढ़ा था कूलम्स लॉ में, Electric Fields Intensity में, सब में डिपेंडेंस किस पे रहती थी? आर स्क्वायर पे। बट इधर डिपेंडेंस किस पे है? आर क्यूब पे। इसका मतलब क्या है कि सपोज़ मैंने यहाँ पे कुछ electric field की वैल्यू निकाली पॉइंट चार्ज की वजह से, ठीक है, ये किसी इस डिस्टेंस पे इसकी कुछ वैल्यू आई, बट सेम यहाँ पे मैंने अब रखा है डायपोल और मुझे इतने डिस्टेंस पे ही इसकी वैल्यू निकालनी है। तो डायपोल में जो Electric Fields Intensity की वैल्यू है वो कंपैरेटिवली कम होगी as comparison to the point charge. क्यों? क्योंकि इसकी डिपेंडेंस है आर क्यूब पे। मतलब अगर क्यूब पे डिपेंडेंस है तो जितना डिस्टेंस बढ़ेगा उतनी ही तेज़ी से मेरे पास Electric Fields Intensity की वैल्यू कम होगी as comparative to point charge, जहाँ पे आर स्क्वायर की डिपेंडेंस थी। मतलब अगर डिस्टेंस बढ़ रहा था तो Electric Fields Intensity की वैल्यू कम हो रही थी, बट डायपोल में और तेज़ी से कम होगी। मेरा कहने का मतलब है कि यहाँ पे डिपेंडेंस अगर क्यूब पे है तो बहुत ही तेज़ी से Electric Fields Intensity की वैल्यू जो है वो डिक्रीज होगी, ठीक है। अब हम पढ़ने जा रहे हैं about a term that is known as point dipole. वैसे तो ये टर्म इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हम जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं अबाउट पॉइंट डायपोल। कभी-कभी एक मार्क्स के क्वेश्चन में आपको पूछ सकते हैं कि व्हाट इज पॉइंट डायपोल। देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने आपको बताया था P is equals to Q into two A.
Dipole moment was P is equals to Q into two A. अगर टू ए की वैल्यू अप्रोच कर रही है ज़ीरो को, मीन्स पॉजिटिव और नेगेटिव, ये डायपोल था, इनमें डिस्टेंस क्या था कुछ टू ए। अब ये टू ए अप्रोच कर रहा है ज़ीरो को, बहुत ही कम हो रहा है, तो उसी तेज़ी से क्यू जो है वो इन्फिनिटी को अप्रोच करे ताकि मेरी जो पी की वैल्यू है वो कांस्टेंट रहे। तो ऐसे टाइप्स के डायपोल को मैं क्या बोलती हूँ, point dipole. Means point dipoles में कंडीशन क्या रहती है कि P should be constant, P should be constant. ठीक है फ्रेंड्स, अब इसी के साथ हमारा आज का वीडियो फिनिश होने वाला है। अब आपकी बारी है होमवर्क क्वेश्चन करने की। जल्दी से नोट डाउन कीजिए आप सारे अपना होमवर्क क्वेश्चन। ये है आप सबका होमवर्क क्वेश्चन, रीड आउट करते हैं। Charges plus minus 20 nanocoulomb are separated by 5 mm. You have to calculate the magnitude and the direction of the dipole moment. मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था डायपोल मोमेंट कैसे हम निकालते हैं। P is equals to Q into two A. अब आप कंपेयर कीजिए वैल्यूज़ के साथ और उसको सॉल्व कीजिए। अब हम एक छोटे से टॉपिक के बारे में और बात करेंगे, that is physical significance of dipole moment. देखिए फ्रेंड्स, हम मैं स्टार्टिंग से आपको वीडियो में पढ़ाती आ रही हूँ कि डायपोल मोमेंट क्या होता है, डायपोल क्या होता है, फील्ड कैसे निकालते हैं, बट इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस कहाँ है, हमें इसका यूज़ क्या है डेली लाइफ में, अब हम वो डिस्कस करने जा रहे हैं। आप सब Physics के साथ साथ Chemistry सब्जेक्ट भी पढ़ते होंगे, उसमें आपने मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ा होगा। मॉलिक्यूल्स दो टाइप के होते हैं, polar and non polar. Molecules कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के, पोलर एंड नॉन पोलर। अगर हमें फाइंड करना है कि कोई मॉलिक्यूल पोलर है या नॉन पोलर है, उसमें हमें कौन हेल्प करता है? डायपोल मोमेंट हेल्प करता है। कौन हेल्प करता है? Dipole moment. कैसे? अगर कोई भी मॉलिक्यूल पोलर है, पोलर का मतलब है कि उसका centre of positive charge and centre of negative charge separated है किसी डिस्टेंस से, say it as R, say it as R, ठीक है। और डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन अब मैंने आपको बताई थी स्टार्टिंग में, always from negative to positive. तो अगर कोई भी मॉलिक्यूल पोलर होगा तो उसके पास डायपोल मोमेंट होगा, मींस उसका dipole moment not equal to zero होगा। बट अगर कोई भी मॉलिक्यूल नॉन पोलर होगा, मींस उसका सेंटर ऑफ पॉजिटिव चार्ज और सेंटर ऑफ नेगेटिव चार्ज एक ही जगह पर आ रहे हैं, इनके बीच में कुछ डिस्टेंस नहीं है, तो ये कोई भी डायपोल मोमेंट नहीं होगा इसमें एग्जिस्ट, इस केस में dipole moment equals to zero रहेगा। तो हम डायपोल मोमेंट की मदद से बता सकते हैं कि कोई भी मॉलिक्यूल पोलर है या फिर नॉन पोलर है। इसी के साथ हमारी आज की वीडियो होती है फिनिश, और हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि अगर हम किसी भी डायपोल को यूनिफॉर्म फील्ड में रख देते हैं तो उसके ऊपर टॉर्क कैसे लगता है। Till then keep revising and enjoy physics.